आप सभी को नव वर्ष की शुभकामनाएँ। ईश्वर साल 2022 में आप पर मेहरबान रहा, साल 2023 में आप पर और ज़्यादा मेहरबान रहेगा। ईश्वर जब देने पर आता है तो रुकता नहीं है। ईश्वर की संतान है हम और आप। ईश्वर ने हमें पैदा किया है, ईश्वर ने हमें जो जन्म दिया है वो हमारे कर्मों के आधार पर दिया है। एक माता-पिता, कोई भी माता-पिता हो इस संसार में, जैसे हमारा और आपका माता-पिता हैं ईश्वर, वैसे ही संसार में जिस माँ ने, जिस पिता ने हमारा पालन पोषण किया, हमें जन्म दिया, हमारी जिम्मेदारियों को पूरा करने में हमारी मदद की, जब वो माता-पिता अपने बच्चे का दुख नहीं देख पाते, उनका बच्चा अगर लायक है तो सारी दुनिया को सुख देता है, परिवार को सुख देता है। अगर उनका बच्चा नालायक है, उनके बच्चे को तकलीफ है, उनका बच्चा किसी भी वजह से असफल है, तो वो माँ-बाप अपनी रोटी छोड़कर उस बच्चे के लिए रोटी जुगाड़ने का प्रयास करते हैं। बच्चा मेहनत करे या ना करे उनका, लेकिन माँ-बाप चार जगह पे बात करते हैं, मेरा बेटा इतना पढ़ा है, इतना नहीं पढ़ा है, उसकी ये योग्यता है, उसको नौकरी, आपके यहाँ कोई नौकरी है तो नौकरी दे दो। बेटा घर पर आराम करता है, लेकिन माँ-बाप उसके लिए प्रयासरत रहते हैं, चाहे उसकी उम्र कुछ भी क्यों ना हो जाए। जब जिन्होंने हमें जन्म दिया वो हमारा दुख नहीं देख सकते, तो जिसने इस संसार को बनाया, जिसने हमारे माता-पिता को जन्म दिया, जिसने इस सृष्टि को रचाया, तो वो हमारा दुख कैसे देख सकता है। आप बुरी संतान हो सकते हैं, बुरे पुत्र बुरी पुत्री हो सकते हैं, लेकिन माता-पिता और ईश्वर कभी बुरा नहीं हो सकता। वो आपकी बुराई का जवाब भी अच्छाई से देता है। और इसीलिए साल 2023 में आपके लिए ऐसे शुभ संकेत ईश्वर ने बनाए हैं, जिन संकेतों पर चलकर, जिन संकेतों के माध्यम से ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा। और ईश्वर का आशीर्वाद मिल गया तो समझ लीजिए माता-पिता का आशीर्वाद मिल गया, और माता-पिता का आशीर्वाद मिल गया तो समझिए गुरु का आशीर्वाद मिल गया। जहाँ पर इतने सारे आशीर्वाद हों वहाँ पर असफलता नहीं रह सकती। आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ, आप सभी राशि वालों को मैं बताना चाहता हूँ, आप अपने परिवार वालों को बताएँ कि आने वाला साल 2023 जो है वो केतु का साल है। केतु, और केतु किसका चेला है? केतु का स्वामी कौन है? गुरु, देव गुरु बृहस्पति। तो जितना धर्म कर्म से जुड़ेंगे इस साल में, जितना धर्म कर्म से दोस्ती करेंगे, जितना अपने धर्म का पालन करेंगे, ये साल उतनी ही तरक्की देगा। माता पिता की सेवा, गुरु की सेवा, धर्म स्थान पर सेवा आपकी तरक्की के सारे बंद दरवाजे खोल देगी। शायद आप उम्मीद भी ना कर पाएं। तो आइए शुभारंभ करते हैं उन पांच शुभ संकेतों का जो January 2023 में ईश्वर की कृपा से हमें मिलेंगे। हमारी मेहनत का फल हमें ईश्वर देंगे, हमारे माता पिता का जो आशीर्वाद है वो फलित होगा। आइए जानते हैं क्या है वो शुभ संकेत जिससे हमारा जीवन बदल सकता है। आइए शुभारंभ करते हैं। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें। आपकी राशि से शुरुआत करते हैं और पूरा विस्तार पूर्वक सुनिएगा कि जनवरी का पहला महीना है, यहीं से आपकी 2023 की नींव शुरू होगी। अब हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि की। ये गोचर कुंडली आपके समक्ष है। आपको पहला शुभ संकेत जो प्राप्त होगा वो शनिदेव की कृपा से होगा। आपकी राशि के लिए शनिदेव अष्टम और भाग्य भाव के स्वामी होकर भाग्य स्थान में गोचर करेंगे। अब वक्त बढ़िया होने वाला है। आपकी राशि के स्वामी बुध के मित्र हैं, परम मित्र हैं शनिदेव। शनिदेव बेहतर नहीं, बहुत बेहतर करने वाले हैं। आपकी विदेशी धरती से संपर्क बढ़ जाएगा। विदेश आना जाना चाहते हैं, विदेश से संबंधित कोई काम है तो वो बन जाएगा। विदेशी धरती से लाभ जुड़ जाएगा। एमएनसी कंपनी हो उससे लाभ जुड़ जाएगा। बुध जब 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 बुध और शनि का मिलन होगा या कोई दृष्टि संबंध होगा जनवरी के महीने में, आप समझ लीजिए आपकी चांदी होने वाली है, करोड़ों रुपए कमाने वाले हैं, लाभ होने वाले हैं, बड़ा लाभ होने वाला है। तो जब भी शनि बुध संपर्क करेंगे आपके लिए कोई सफलता का द्वार खोल देंगे। तीर्थ यात्रा भी हो सकती है, धर्म करके कर्म के प्रति रुझान बढ़ेगा। जितना मंदिर में मत्था टेकेंगे, जितना धार्मिक होंगे, उतना ही बढ़िया होगा 17 जनवरी के बाद। जब जब आपको सफलता चाहिए, ईश्वर के चरण पकड़ लीजिए। आप ईमानदारी से आगे बढ़ेंगे, आपकी कमाई बहुत बढ़ेगी, बरकत होगी यानी बचत होगी, आपकी अमीरी अब आने वाली है। अब आप दुनिया को दिखाएंगे कि आप अमीर हैं। दूसरों से आपको कुछ लेना देना नहीं होगा, खुद ही आप सब कुछ कमा लेंगे, अमीर बनेंगे। बढ़िया वक्त है। अचानक से बड़े-बड़े परिवर्तन होंगे, आपकी योग्यता अनुसार काम बनेंगे। बड़ों का सम्मान करिए, बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, धर्म मार्ग पर चलिए, केसर का टीका माथे पर लगाइए, चावल या बादाम बहते हुए पानी में बहाइए। मैं इतना कह सकता हूँ कि मिथुन राशि वालों के लिए अब वक्त बदलने वाला है।
दूसरा शुभ संकेत आपको प्राप्त होगा, 22 जनवरी से शुक्र नवम भाव में चले जाएंगे और बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। आप एक हंसमुख इंसान होंगे, यानी कि आपके चेहरे पर हंसी होगी, आपके काम बनेंगे, देश विदेश से नाम होगा, पैसा कमाएंगे, उच्च शिक्षा की तरफ आपका पूरा ध्यान होगा। आप किसी से प्यार भी कर सकते हैं, किसी से आपकी मोहब्बत भी हो सकती है। आप अच्छी योजना बनाने में सफल रहेंगे। आप हर व्यक्ति की सेवा करेंगे। नाच गाना, टीवी, मीडिया, संगीत, सोशल मीडिया में आपका सिक्का चलेगा, यानी बहुत बढ़िया है अगर आप इस फील्ड से जुड़े हैं तो। सफलता नौकरी में आपको 100% मिलने वाली है। विदेश जाने के योग बनेंगे, विदेश से आपका काम हो जाएगा, शिक्षा में लाभ मिलेगा, बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी है, बड़े बुजुर्गों के लिए समय अच्छा है, गर्भवती महिलाओं के लिए समय अच्छा है, जीवन साथी की सफलता बढ़ जाएगी, लाभ का प्रतिशत बढ़ जाएगा, काम धंधे अच्छे हो जाएंगे, सभी प्रकार के भौतिक सुख साधन आपको मिल जाएंगे। आपको तीसरा शुभ संकेत देने वाले हैं, बाईस तारीख से महीने के अंत तक नवम भाव में शुक्र और शनि की जबरदस्त युति होगी। तो आप ये समझ लीजिए, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, ज्ञान, गौरव और निरोगी जीवन आपको मिलेगा। आप अपने व्यापार में कई गुना आगे बढ़ेंगे, कई गुना ज़्यादा सफलता पाएंगे, पढ़ाई में बच्चे नंबर वन होंगे, आपके पिता का भी काम चलेगा, आपकी बढ़िया नौकरी होगी, नौकरी में प्रगति और Promotion होगी, Business में सफलता हासिल होगी, आप कई गुना अधिक धन कमाएंगे, हंसमुख इंसान होंगे, अत्यधिक अच्छे विचारों वाले इंसान होंगे, छोटे बड़े कामों में आपको हर व्यक्ति की मदद मिल जाएगी, तीर्थ यात्राएं होंगी और ये समझ लीजिए कि आपने जो सोचा है वो पूरा हो जाएगा। आप अच्छे शिक्षक बन सकते हैं, वकील बन सकते हैं, ज्योतिषी बन सकते हैं, देश विदेश में अपना नाम रोशन कर सकते हैं। चौथा शुभ संकेत प्राप्त होगा देवगुरु बृहस्पति के द्वारा। हंस नामक राजयोग बनाकर दसवें घर में बैठेंगे, दशम भाव से आशीर्वाद दे रहे हैं आपको। आपको भूमि, भवन, वाहन का सुख प्राप्त होने वाला है। जीवन का हर चमत्कार आपके जीवन में होने वाला है। आप जहां जाएंगे वहां पर आपको पूर्ण सम्मान मिलेगा, इज्जत होगी आपकी, घर वाहन का पूरा सुख मिलेगा, आपके नाम की चर्चा होगी, माता-पिता का आशीर्वाद होगा, माता-पिता के काम बनेंगे। जैसे-जैसे आप काम की शुरुआत करेंगे वैसे-वैसे सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। आपके घर मेहमानों का आना जाना लगा होगा, आयात निर्यात में बड़ा लाभ होगा, नौकरी व्यापार में चमक जाएगा सितारा, खूब धन कमाएंगे, भाग्योदय हो जाएगा, पिता की सेवा शुभ फल देगी। आप शनि के गुणों को अपना कर चलें, आपका कल्याण हो जाएगा। केसर का टीका लगाएँ और अब अत्यधिक पूजा पाठ ना करें, बल्कि मंदिर जाकर सेवा करें। पांचवा शुभ संकेत प्राप्त होगा बुध देव की कृपा से पूरे महीने सप्तम भाव में आशीर्वाद की वर्षा करेंगे। आप लोग करिश्माई होंगे, आपकी बयानबाजी का कौशल देखकर दुनिया दंग रह जाएगी। आपके पास हर प्रश्न का उत्तर होगा, तर्क वितर्क करने की एक अच्छी क्षमता होगी, शक्ति होगी, अच्छे शब्दों का प्रयोग होगा, बोल बोल कर आप पैसा कमा लेंगे। आप अच्छे इंसान होंगे, अच्छे व्यापारी होंगे, लोग आपकी तारीफ करेंगे, जहाँ जाएँगे वहाँ पर नाम कमाएँगे, वहाँ का माहौल अच्छा कर देंगे। आपके पास खूबसूरत दिमाग होगा, आप बातों बातों में बहुत कुछ सीख जाएँगे, बातों बातों में दुनिया को बहुत कुछ सिखा देंगे। महिलाओं को जनवरी में ज़बरदस्त लाभ होने वाला है। आपकी कलम की ताकत से बड़े बड़े काम बनने वाले हैं। आप खूब बातूनी होंगे, बातों बातों में सभी का दिल जीत लेंगे। फालतू के वाद विवाद से बचें। आपके पास दौलत होगी, आपके पास जीवन साथी का प्यार होगा, आप बढ़िया दौलतमंद इंसान होंगे। सात्विक भोजन करें। परिवार में आ, कोई क्या कहते हैं झगड़े वगड़े थोड़े बहुत हो सकते हैं, या पर उन झगड़ों को खत्म करने की कोशिश करें। बेकार की बातों में ना पड़ें। यह समय बहुत बढ़िया है। मैं आपको यही कहूँगा, ये समय है आनंद प्राप्ति का। तो कुल मिलाकर मिथुन राशि वालों के लिए जो सफलता के पांच शुभ संकेत थे, ये जनवरी को तो इतना बेहतर बनाएंगे कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, और आगे आने वाले वक्त को इतना बेहतर बनाएंगे कि आपकी कल्पना से परे होगा। शायद आपका वक्त अब वाकई में बदल गया है। एक कठिन संघर्ष को खत्म करके अब आप अच्छी राह पर चलने वाले हैं। एंजॉय करें, खुश रहें, और अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति बढ़िया है तो मैं आपके लिए यही कहूँगा 2023 आपके लिए परम सुख लेकर आ रहा है। ईश्वर का आशीर्वाद बना रहे और आप लोग ऐसी ही तरक्की पाएं। नौ वर्ष की शुभकामनाएं। और इसके साथ साथ अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।